गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज हम बात करेंगे liver के बारे में। जैसा आप जानते हैं, liver हमारे शरीर का बहुत महत्वपूर्ण अंग है। जहां तक डाइजेस्टिव सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम या पाचन तंत्र का यह सबसे महत्वपूर्ण अंग है जो पाचन तंत्र को ठीक से चलाता है। ऐसा माना जाता है कि ये बेसिकली जैसे ऑर्केस्ट्रा होती है, उसका एक मास्टर ऑफ सेरेमनी होता है जो पूरे के पूरे तंत्र को चलाता है, ऐसे liver बेसिकली हमारे पाचन तंत्र के पूरे के पूरे तंत्र को चलाता है। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि वास्तव में liver क्या-क्या काम करता है। liver को ऐसा माना जाता है कि ये it is jack of all trades. इसका मतलब है कि ये बहुत सारे काम करता है हमारे शरीर के अंदर। अब हम देखने की कोशिश करेंगे। नंबर वन, हमारे खून में जितनी भी गंदी चीजें होती हैं इन्हें ये साफ करने का काम करता है। इसका मतलब ये है कि ये खून की सफाई करता है। हैं liver और किडनी। liver बेसिकली खून की सफाई करने का बहुत महत्वपूर्ण अंग है। नंबर दो, जो liver है ये हमारे शरीर में पित्त बनाता है या जिसे बाइल कहते हैं। जो बाइल होता है वो बेसिकली हमारा जो डाइजेशन है इसका बहुत महत्वपूर्ण अवयव है और फैट के डाइजेशन के लिए इसे बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो liver बाइल बनाता है जो फैट डाइजेशन में काम आता है। जो liver है वो बेसिकली स्टोरेज का काम करता है। बहुत सारी चीजें जो हम खाते हैं किसी भी रूप में, वो जो हमारे शरीर की जरूरत होती है उसके लिए liver उन चीजों को स्टोर करके अपने पास रखता है ताकि जब आपको जरूरत हो तो वो चीजें आपको दी जा सकें। इसके अलावा विज्ञान ऐसा मानती है और जानती है कि सैकड़ों ऐसे दूसरे काम हैं जो liver हमारे शरीर के लिए करता है। तो liver इतना सारा काम करता है हमारे शरीर के लिए, इसलिए यह कहा जाता है कि liver शायद जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स है। नाउ सबसे पहले तो देखिए कि liver होता कहां है। liver बेसिकली हमारी दाईं तरफ इस पसली के अंदर होता है, ये राइट साइड रिब केज के अंदर होता है। जहां तक liver के वजन का सवाल है, औसत जो हमारा बॉडी वेट है उसके हिसाब से liver करीब करीब सवा किलो के आसपास का होता है, 1200 ग्राम 1300 ग्राम के आसपास। या ऐसा मान के चलिए कि अगर इसको तोला जाए तो एक लाइव liver है would be approximately 3 pounds of weight, 3 pound के आसपास का होता है। हमारे शरीर में जितना भी खून होता है उसका लगभग लगभग 13% ब्लड किसी भी समय या हर समय हमारे liver के अंदर मौजूद रहता है। इसका मतलब यह है कि अगर हमारे शरीर में 5 लीटर ब्लड होता है तो करीब करीब आधा पौन लीटर के आसपास का ब्लड हमेशा हमारे liver के अंदर मौजूद रहता है।
जो liver है वो तिकोने शेप का होता है या कोन शेप का होता है। अगर liver को देखा जाए तो liver basically dark brown red colour का होता है, इसलिए क्योंकि इसमें ब्लड की मात्रा काफी ज्यादा होती है और चूंकि जो ब्लड होता है वो वीनस होता है तो इसलिए इसका जो कलर होता है वो डार्क ब्राउन होता है, ब्राइट रेड नहीं होता है। और ये जैसा मैंने कहा ये राइट साइड में हमारे रिब केज के अंदर होता है। नाउ ऐसा माना जाता है कि जो liver है वो सेल्फ स्टार्टर है। सेल्फ स्टार्टर से क्या मतलब है? आप जैसे देखते हैं कि जैसे कुछ होते हैं कीटाणु, जैसे छिपकली होती है, अगर छिपकली की पूंछ कट जाए तो उस छिपकली को आप अगर वॉच करते चले जाएं तो आप देखेंगे कि आने वाले 24, 48, 72 घंटे में उसकी जो पूंछ है वो दोबारा धीरे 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 उग जाती है। Because जो जेनेटिकली वो इसके लिए प्रोग्राम्ड है कि ये सेल्फ स्टार्टर है और धीरे धीरे पूंछ फिर दोबारा जो ना पैदा हो जाएगी। हमारे शरीर में शायद liver एकमात्र ऐसा ऑर्गन है जो सेल्फ स्टार्टर है। अगर कभी ऐसा हो जाए दुर्भाग्य से कि आपको कुछ एक्सीडेंट हो जाए और liver में चोट लग जाए और कुछ इतना डैमेज liver में हो जाए कि सर्जन को आपके liver को ऑपरेट करके तीन चौथाई हिस्सा भी निकाल देना पड़े, तो विज्ञान ऐसा मानती है कि अगर तीन चौथाई liver भी कट करके निकाल दिया जाए तो कुछ हफ्तों में जो उतना liver है वो दोबारा पूरा का पूरा फिर से ग्रो कर जाता है और पूरा का पूरा liver फिर से नॉर्मल हो जाता है। इसी सिद्धांत के चलते लाइव ट्रांसप्लांट किए जाते हैं। जैसे कोई आदमी अपना liver किसी अपने पेशेंट को या किसी भी अपने वो फैमिली मेंबर को जिसको जरूरत है उसको डोनेट कर देता है या लाइव ट्रांसप्लांट किया जाता है, तो बाई एंड लार्ज जो liver देता है उसका अप्रोक्सीमेटली 50% liver निकाल के दूसरे शरीर में फिट कर दिया जाता है या उस पेशेंट को जिसको जरूरत है उसे ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। एंड ये ऑब्जर्वेशन है, विज्ञान ऐसा मानती है, विज्ञान ऐसा जानती है कि जिससे liver निकाला गया over a period of time उसका liver भी कंप्लीट होकर नॉर्मल हो जाएगा, प्लस जिसे liver दिया गया है उसकी भी साइज liver की धीरे धीरे बढ़ के ऑलमोस्ट नॉर्मल हो जाएगी। इसका मतलब यह है कि liver सेल्फ स्टार्टर है। अगर liver को ट्रांसप्लांट किया जाए तो रिजनरेट पूरा हो जाता है और किसी भी दूसरे काम से अगर ऑपरेट करके निकाला जाए तो भी जो है ना liver पूरा का पूरा रिजनरेट हो जाता है। तो ये कैरेक्टर शायद हमारे शरीर में liver के अलावा दूसरे किसी भी अंग में पॉसिबल नहीं है। नाउ इसे फार्मासिस्ट भी माना जाता है। What do you mean by pharmacist? जितनी भी मेडिसिन हम खाते हैं या दवाइयां खाते हैं, मान के चलिए कि 90% जो दवाइयां हैं उनको liver के होके ही जाना पड़ेगा। जो liver के होके जब दवाइयां जाती हैं तो liver बेसिकली उन दवाइयों को दो तरह से यूटिलाइज करता है। कुछ दवाइयां ऐसी हैं जो liver उनको तोड़ता है और जैसे ही उनको तोड़ता है तो उनके जो प्रोडक्ट बनते हैं वो एक्चुअली जो ना हमारे शरीर में काम करते हैं। तो बेसिकली liver उन दवाइयों को एक्टिवेट करता है। मतलब जब आप दवा खाते हैं तो liver में पहुंची, पहुंचती है, उनको एक्टिवेट करता है और वो फिर हमारे liver शरीर में काम करती हैं। कुछ दवाइयां ऐसी होती हैं जिन्हें हमारा जो liver है वो डीएक्टिवेट करता है या उनको मेटाबोलाइज करके खत्म कर देता है। जो भी दवाइयां हैं या डीएक्टिवेट कर देता है तो ये सब जो है ना हमारे शरीर से बाहर निकल जाती हैं और निकलने के दो ही रास्ते हैं, या ये liver से पित्त के जरिए होते हुए इंटेस्टीन में जाएंगे और लेट्रिन में निकल जाएंगी, या ये liver से ब्लड में जाएंगी, इन किडनी के रास्ते से यूरिन में निकलती चली जाएंगी। इसका मतलब ये है कि फार्माकोलॉजिकल एक्शन अगर हम देखें liver का तो ये दोनों हैं। दवाइयों को एक्टिवेट करेगा तो एक्टिव फार्मूला हमारी बॉडी को यूज करने में मदद, मदद करेगा, और या डीएक्टिवेट करेगा तो दवा मेटाबोलाइज हो जाएगी और यूरिन या लेट्रिन के रास्ते से बाहर हो जाएगी। नाउ जहां तक डाइजेस्टिव सिस्टम का सवाल है, आपको समझने की जरूरत है कि जो डाइजेशन की प्रक्रिया है वो मुंह से ही चालू हो जाती है। इन द सेंस, मुंह में सलाइवा बनता है, खाने की नली में कुछ नहीं बनता, खाने की थैली में एसिड भी बनता है, पेप्सिन भी बनता है, इंटेस्टीन में जब हम जाते हैं तो वहां बहुत सारे जूसेस बनते हैं, पेनक्रियाज जूस बना के देता है देता है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है पित्त या बाइल। बाइल एक्चुअली liver बनाता है। जो बाइल है वो येलो रंग का होता है या पीले रंग का होता है। जो बाइल बेसिकली कोलेस्ट्रॉल से बनता है, तो कोलेस्ट्रॉल से बाइल बनता है। बाइल बेसिकली जो भी हम फैट खाते हैं या चिकनी चीजें खाते हैं, फैट को तोड़ने में मदद करता है। तो जो हम फैट खाते हैं, बाइल उसको तोड़ेगा और फैटी एसिड्स में कन्वर्ट कर देगा, और वो फैटी एसिड्स जो होते हैं वो फिर हमारी इंटेस्टीन एब्जॉर्ब करती है एंड एब्जॉर्ब करके फिर से बाइल के पास, फिर से liver के पास भेज देती है, एंड liver उसको स्टोर करेगा या रीसिंथेसाइज करेगा और उस रूप में रीसिंथेसाइज कर देगा जिस रूप में हमारे शरीर को उसकी जरूरत है। इसका मतलब यह है कि चाहे आप मक्खन खाएं, चाहे आप तेल खाएं, चाहे आप घी खाएं, या ना आप कोई भी चीज इस तरह की जो चिकनी चीजें खाते हैं, एक्चुअली आपकी इंटेस्टीन में बाइल की मदद से ही उसको तोड़ा जाता है या उसको डाइजेस्ट किया जाता है। हमारे शरीर में जो विटामिन्स हम यूज करते हैं वो बहुत सारे vitamins actually fat soluble vitamins होते हैं, जैसे विटामिन ए है, विटामिन डी है, विटामिन ई है और विटामिन के। ये चार जो विटामिन्स हैं ये बेसिकली फैट सॉल्युबल विटामिन कहलाते हैं। जो फैट सॉल्युबल विटामिन्स हैं इनको अगर हमारी इंटेस्टीन को एब्जॉर्ब करना है तो बिना बाइल की मदद के ये नहीं कर सकती। जो वाटर सॉल्युबल विटामिन्स हैं जैसे विटामिन बी है, विटामिन सी है, इनको जो ना बाइल की जरूरत नहीं है। इसका मतलब कि हम जो भी फैट खाते हैं उसको डाइजेशन के लिए हमको बाइल चाहिए।
अब जो विटामिन हम लेते हैं जो फैट सॉल्युबल हैं उनको एब्जॉर्ब करना है तो हमें बाइल चाहिए, और बाइल बेसिकली जो बनता है वो liver से बनता है, और liver से जो बनने वाला बाइल है पित्ती की नली के थ्रू गॉल ब्लैडर से होता हुआ हमारी इंटेस्टीन में आ जाता है। तो liver बाइल बनाएगा, पित्ती की नली में आएगा, पित्ती की थैली में स्टोर होगा और जरूरत के हिसाब से हमारी इंटेस्टीन में आएगा और अपना काम करेगा। इसे ऐसा भी माना जाता है कि जो liver है वो हमारा न्यूट्रिएंट सेंटर है। न्यूट्रिएंट सेंटर से मतलब कि हम जो भी खाना खाते हैं और खाना डाइजेस्ट होता है वो एक्चुअली हमारी जो छोटी आंत है उसमें से चीजों को एब्जॉर्ब करती है। जो भी मैं खाऊंगा वो स्मॉल इंटेस्टीन से एब्जॉर्ब होगा, चाहे वो शुगर्स हो, चाहे वो अमाइनो एसिड्स हो, चाहे वो चर्बी हो या फैट्स हो, चाहे वो विटामिन्स हो, वो सब स्मॉल इंटेस्टीन यहां से एब्जॉर्ब करेगी। और एब्जॉर्ब करने के बाद जो फर्स्ट स्टॉप है इंटेस्टीन से इन चीजों को एब्जॉर्ब होने के बाद वो liver है। Liver से जो भी चीजें एब्जॉर्ब हो, सॉरी, जो स्मॉल इंटेस्टीन से जो भी चीजें एब्जॉर्ब होके जाएंगी वो सीधे liver में जाएंगी। ये फर्स्ट स्टॉप है। और एक बार वहां पहुंचने के बाद liver डिसाइड करेगा कि क्या मुझे स्टोर करना है, क्या मुझे रीसिंथेसाइज करना है, क्या मुझे आगे भेज देना है। तो फर्स्ट स्टॉप बेसिकली liver है जहां हर चीज पहुंचती है। और जहां एक बार चीजें स्टोर होती हैं तो उसके बाद जैसी हमारी शरीर में जरूरत होती है, हमारी जरूरत के हिसाब से liver हमको ये चीजें प्रोवाइड करता चला जाता है। विटामिन ए स्टोर करेगा, विटामिन डी स्टोर करेगा, विटामिन ई स्टोर करेगा, और जब हमारी बॉडी को जरूरत होगी इनको आई मीन प्रदान करेगा। आपने ज्यादा शुगर खाई, ग्लूकोज खाया, कार्बोहाइड्रेट खाए, इन सबको ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर करेगा और जब हमें ऐसी जरूरत होगी ग्लाइकोजन को फिर से कन्वर्ट करेगा ग्लूकोज में और हमें सप्लाई कर देगा। इसका मतलब यह है कि ये स्टोर करने का काम करता है और जब हमें जरूरत होती है तो उन चीजों को बाहर निकाल के देता है। तो it's basically a nutrient centre. Now जब भी हम खाना खाते हैं तो कितनी भी हम सफाई से खाना खाएं या खाना साफ करते चले जाएं, लेकिन जो खाना है या जो हम न्यूट्रिशन लेते हैं तो ऐसा माना जाता है कि कुछ ना कुछ उसमें टॉक्सिक मटेरियल तो पहुंचते हैं। जो टॉक्सिक मटेरियल पहुंचते हैं वो भी इंटेस्टीन एब्जॉर्ब कर लेती है कि इंटेस्टीन का तो एक ही काम है कि आपने जो खाया उसमें से जो एब्जॉर्ब कर सकती है वो एब्जॉर्ब करेगी, वो सही हो या गलत हो। इंटेस्टीन को सही गलत का कोई अंदाजा नहीं है। लेकिन कोई भी टॉक्सिन्स ऐसे हैं जो हमारी बॉडी को रिक्वायर्ड नहीं है या हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल हैं, वो liver के अंदर अगर पहुंचते हैं तो liver बेसिकली उन्हें ब्रेक डाउन कर देता है और ब्रेक डाउन करने के बाद, उनको डिस्ट्रॉय करने के बाद उनको पित्त के थ्रू या यूरिन के थ्रू शरीर से बाहर कर देता है। इसका मतलब यह है कि टॉक्सिन्स को फिल्टर करके बाहर करता है, इसीलिए इसे फूड फिल्टर भी माना जाता है कि अगर गलत चीज भी चली गई और वो liver के पास पहुंची तो liver उसको फिल्टर करके बाहर कर देगा। नाउ नेक्स्ट ऐसा माना जाता है कि जो liver है basically is detox control. Detox control से मतलब जैसे अभी हमने टॉक्सिन्स की बात की कि ये टॉक्सिन्स को डिस्ट्रॉय कर के अलग कर देता है। डिटॉक्स कंट्रोल से मेरा मतलब है कि जब बहुत सारी चीजें जब liver के पास पहुंचती हैं तो उनको मेटाबोलाइज करता है, यूटिलाइज करता है। इन द सेंस कि जैसे हम अल्कोहल लेते हैं, अल्कोहल बेसिकली जब हम पीते हैं तो हमारी खाने की थैली में पहुंचती है, हमारी इंटेस्टीन में पहुंचती है। इंटेस्टीन बेसिकली उसको एब्जॉर्ब करती है और liver को देती है और वहां से ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू वो जाती है, तो तब जाके आपको अल्कोहल का जो इफेक्ट है वो अपने ब्रेन में महसूस होता है। लेकिन जो अल्कोहल है वो हमारा liver मेटाबोलाइज करता है और मेटाबोलाइज, मेटाबोलाइज करके ये बेसिकली एसिटेल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देता है। एंड ये जो कन्वर्टेड, अ, अल्कोहल है ये basically over a period of time हमारी यूरिन में से बाहर निकल जाती है। इसका मतलब ये है कि इस तरह की चीजों को जो टॉक्सिक हैं और जो हम कंज्यूम करते हैं उनको भी हमारा liver ब्रेक डाउन करता है, डिटॉक्सिफाई करता है और यूरिन या लेट्रिन के जरिए से बाहर निकाल देता है। इसका मतलब यह है कि विज्ञान अगर ध्यान से देखे तो इन चीजों को liver ऐसा मानता है कि मैं डिटॉक्स कंट्रोल हूं और इन चीजों से आपके शरीर को साफ कर देता हूं। नाउ नेक्स्ट इज दैट इसे सिक्योरिटी गेट माना जाता है, या समझिए या इसे सिक्योरिटी गार्ड भी कह सकते हैं आप, इन द सेंस कि जो भी हम खाते हैं या कोई भी चीज हमारे liver में पहुंचती है तो ये बेसिकली उस चीज को पहचानता है, उस चीज को पकड़ता है एंड उस चीज को डिस्ट्रॉय कर देता है, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो वायरस हो, चाहे कोई दूसरे जर्म्स हो, जो liver के पास पहुंचते हैं उनको ये डिस्ट्रॉय करेगा और डिस्ट्रॉय करके हमारी बॉडी के बाहर कर देगा। ये जो डिस्ट्रॉय करने की प्रक्रिया है इसको कहते हैं फेगोसाइटोसिस। ऐसा माना जाता है कि हमारा जो liver है, liver के अंदर फेगोसाइट्स की पूरी आर्मी होती है। ये वो, वो सेल्स हैं जो अनवांटेड चीजें होती हैं, चाहे वो उन पे अनवांटेड बैक्टीरिया हो, अनवांटेड वायरसेस हो, अनवांटेड दूसरे जर्म्स हो, इनको डिस्ट्रॉय करने का काम करती है। तो जो फेगोसाइट्स की आर्मी liver के पास में होती है, इन चीजों को फिनिश करेगी और हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करके चलेगी। इसलिए इसे बेसिकली सिक्योरिटी गार्ड या सिक्योरिटी गेट भी माना जाता है। अब बहुत सारी जो चीजें हैं हमारी जानकारी में आने लगी हैं कि हमारा जो मनोविज्ञान है, मनोविज्ञान से मेरा मतलब है कि हमारा जो मूड है, हमारी जो स्लीप हैबिट्स हैं, हमारी जो एक्शंस हैं, या हमारी जो अलर्टनेस है, या हमारी जो थॉट्स की क्लैरिटी है, शार्पनेस है, ये बहुत सारी जो चीजें हैं हमारे liver की हेल्थ पर डिपेंडेंट कर, डिपेंडेंट हैं। हमारा जो liver है बहुत सारे केमिकल्स बनाता है जो इन चीजों को डिटरमाइन करती हैं कि हमारा मूड कैसा होगा, हमारी स्लीप कैसी होगी, हमारा बिहेवियर कैसा होगा, हमारी जो ना मेंटल क्लैरिटी एंड शार्पनेस कैसी होगी।
जैसे आपने सुना हो कि Liver cirrhosis के जो मरीज हैं, अगर liver प्रॉपर काम नहीं करता है तो उनका कोमा हो जाता है। तो अगर liver काम नहीं कर रहा है तो आपको कोमा कैसे डेवलप होगा? अगर liver प्रॉपर काम नहीं कर रहा है तो आपकी बॉडी के अंदर अमोनिया का लेवल बढ़ जाता है। अगर आपकी बॉडी के अंदर अमोनिया का लेवल बढ़ेगा, ये जो अमोनिया है आपके ब्रेन में जाएगी, और अगर अमोनिया आपके ब्रेन में जाएगी तो एक लेवल पर आके ये आपका बिहेवियर चेंज करेगी। अगर उसके बाद भी बढ़ती रही तो ये आपको अनकॉन्शियस करेगी, और भी बढ़ती रही तो वास्तव में ये आपका जान का खतरा तैयार कर सकती है। तो बहुत सारी रिसर्च इसी डायरेक्शन में ऑनगोइंग है इस चीज को जानने के लिए कि वो कौन से केमिकल्स हैं जो liver बनाता है, जो वास्तव में हमारे मूड, हमारी स्लीप हैबिट्स, हमारी sharpness of thoughts and clarity, इन सब के लिए जिम्मेदार है। एंड मैं समझता हूं कि in future it is quite possible that we may be able to find them out. Now liver को फ्यूल टैंक भी माना जाता है। फ्यूल टैंक कैसे, उसको समझने की जरूरत है। आप ये देखिए कि हम जो भी खाना खाते हैं उस खाने में से एक्चुअली हमारी इंटेस्टिन उसको ब्रेक डाउन करती है। मैं दाल खाऊं, मैं चावल खाऊं, मैं रोटी खाऊं, मैं सब्जियां खाऊं, इनमें जो भी चीजें हैं उसको इंटेस्टिन बेसिकली पचा के ब्रेक डाउन करती है। हमारा जो शरीर है, हमारा शरीर एक ही करेंसी पहचानता है। एक ही करेंसी से मतलब एक ही चीज यूटिलाइज करता है, that is glucose. अगर हमें रोजमर्रे की एनर्जी चाहिए, चलने में मैं हाथ चला रहा हूं तो मुझे एनर्जी चाहिए, इन सब चीजों के लिए जो एनर्जी है बेसिकली ग्लूकोज से आती है, क्योंकि ग्लूकोज ही वो करेंसी है जो बॉडी पहचानती है। जो कार्बोहाइड्रेट हैं वो कन्वर्ट होकर ग्लूकोज में कन्वर्ट होते हैं। तो होता यह है कि जो भी हम खाना खाते हैं, हमारी इंटेस्टिन जो ना उसको डाइजेस्ट करेगी, उसको एब्जॉर्ब करेगी, एंड वो सब ग्लूकोज के रूप में जो ना बेसिकली हमारे liver को पहुंचता है। मान लीजिए कि liver के पास बहुत सारी मात्रा में ग्लूकोज पहुंचा तो क्या करेगा liver? ऐसा तो है नहीं कि पूरा का पूरा जो है शरीर को सौंप देगा कि तुम समझो अपना काम करो, ऐसा नहीं है। Liver इस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करेगा और ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके अपने पास में स्टोर कर लेगा, जितनी जरूरत है उतनी बॉडी को देगा। फिर कभी ऐसी स्थिति है कि आपने जैसे खाना नहीं खाया, आप खाली पेट हैं एंड आप जो है ना कुछ काम कर रहे हैं, आपकी बॉडी को ग्लूकोज की जरूरत है और ग्लूकोज की सप्लाई इंटेस्टाइन से नहीं आ पा रही है, तो आपका जो liver है इस ग्लाइकोजन जो स्टोरेज है इसको तोड़ेगा, उसमें से ग्लूकोज बनाएगा एंड वो ग्लूकोज आपके ब्लड को सप्लाई करेगा। इसका मतलब यह है कि जो ग्लूकोज एक्सेस में आया उसको इसने ग्लाइकोजन करके स्टोर किया, और जब आपको जरूरत ग्लूकोज की है तो इस ग्लाइकोजन को तोड़ा और तोड़ने के बाद आपको जो है ग्लूकोज सप्लाई किया। ये इसी तरह की चीज है कि आप पैसा इकट्ठे करते हैं, आप एक एफडी बनवाते हैं, एफडी आप बैंक में जमा करते हैं और जब आपको जरूरत पड़ती है तो बैंक आपको प्रोवाइड करता है मनी। इसका मतलब यह है कि ये फ्यूल टैंक जैसा काम करता है और ग्लाइकोजन को स्टोर करता है। liver को एक्चुअली फ्यूल फैक्ट्री भी माना जाता है। फ्यूल फैक्ट्री से क्या मतलब है, इसको समझने की जरूरत है। जो भी हम खाते हैं उससे जितना ग्लूकोज डेवलप होगा इंटेस्टीन में, वो इंटेस्टीन एब्जॉर्ब करके liver को देगी। जितना ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन हो सकता है उतना तो बॉडी करेगी, जो एक्सेस ग्लूकोज होगा उसे बेसिकली liver अपने पास ग्लाइकोजन करके स्टोर कर लेता है, और जो ग्लाइकोजन करके स्टोर कर लेता है, जब हमें जरूरत होगी और जब ग्लूकोज की अवेलेबिलिटी is needed, तो जो liver है उस ग्लाइकोजन को फिर तोड़ेगा, ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगा और हमें ग्लूकोज प्रोवाइड कर देगा। इसका मतलब ये एक्सेस ग्लूकोज ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होता है और जब जरूरत होती है तो ग्लाइकोजन ग्लूकोज में कन्वर्ट होती है। तो ऐसा ये साइकिल चलता रहता है कि हम खाना खाते हैं तो ग्लूकोज आया, liver ने उस ग्लूकोज में से जितनी जरूरत है वो बॉडी को दिया, जो नहीं जरूरत है उसको ग्लाइकोजन करके स्टोर किया, और जब बाद में जब जरूरत हुई तो उस ग्लाइकोजन को तोड़ा और ग्लूकोज सप्लाई किया। कभी ऐसी अगर स्थिति उत्पन्न हो जाए कि मैं लंबे समय खाना नहीं खाऊं, तो ऐसी स्थिति होगी कि इंटेस्टीन आप ग्लूकोज दे ही नहीं रहे हैं, अ, liver को। अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न होगी तो liver क्या करेगा? Liver is very intelligent and capable organ. ये बेसिकली जो हमारे शरीर में प्रोटीन होते हैं, उनके जो अमाइनो एसिड्स होते हैं, उन अमाइनो एसिड से ग्लूकोज बनाने लगेगा, जिसे कहते हैं न्यू ग्लूकोजेनेसिस। यानी अमाइनो एसिड तो प्रोटीन को तोड़ने लगेगा, प्रोटीन को तोड़ के उसके अमाइनो एसिड बनाएगा और अमाइनो एसिड से न्यू ग्लूकोजेनेसिस करके ग्लूकोज डेवलप कर देगा। ऐसे ही अग-, वो अगर इसके पास ग्लूकोज की अवेलेबिलिटी नहीं है तो ये बेसिकली फैट्स को तोड़ेगा और फैट्स को तोड़ के कीटोन बॉडीज बेसिकली बनाने लगेगा और उन्हें एज फ्यूल इस्तेमाल करने लगेगा। इसका मतलब ये है कि ये फ्यूल फैक्ट्री है, अगर आपको जरूरत है तो ये अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी तैयार करता है। अगर आप प्रॉपर मात्रा में जो है डाइट नहीं लेते हैं और आप ग्लूकोज नहीं सप्लाई कर पा रहे हैं बॉडी को, तो liver प्रोटीन से भी आपको ग्लूकोज बनाएगा, फैट से भी आपको बेसिकली एनर्जी प्रोवाइड कराएगा। तो ये फ्यूल फैक्ट्री है। इसे केमिकल फैक्ट्री भी माना जाता है, इन द सेंस कि liver जो है ऐसा सैकड़ों काम करता है जो हमारे लिए जरूरी होते हैं। ये अमाइनो एसिड से प्रोटीन बनाता है, इस प्रोटीन में बहुत सारे जैसे क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो भी यही बनाता है। जैसे अगर मुझे कहीं कुछ कट लग जाता है तो इसमें से ब्लीडिंग होती है या ब्लड निकलता है, आप देखते हैं कि आप इसको एक मिनट दबाते हैं और ब्लड निकलना बंद हो जाता है। ये क्यों बंद होता है? क्योंकि यहां पे क्लॉट बन जाता है। ये जो क्लॉट होता है वो बेसिकली एक प्रोथ्रोम्बिन नाम का प्रोटीन करता है जो हमारा liver बनाता है, और ये प्रोथ्रोम्बिन ही बेसिकली हमारे खून के जमने के लिए जिम्मेदार होता है। इसलिए आप जानते हैं कि जब liver की बीमारी होती तो अक्सर पेशेंट्स को ब्लीडिंग की प्रॉब्लम डेवलप हो जाती है, क्योंकि उनका प्रोथ्रोम्बिन कम बनने लगता है, तो उनको मसूड़े से, नाक से, यूरिन से सबसे ब्लड आने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि खून सामान्य से पतला हो जाता है। एंड जितने भी विटामिन्स हमारे बॉडी में होते हैं, तो विज्ञान ऐसा मानती है कि पूरी की पूरी बॉडी को जो एक विटामिन्स की सप्लाई है, चाहे वो फैट सॉल्युबल विटामिन्स हो, इवन जो है ना वाटर सॉल्युबल विटामिन्स ऑल्सो, ये बेसिकली liver ही सप्लाई करता है, क्योंकि ये अपने पास स्टोर करके रखता है। फैट सॉल्युबल ज्यादा, वाटर सॉल्युबल कम। तो अगर हम मोटे तौर पे देखें तो जो liver है, liver डाइजेस्टिव सिस्टम के हिसाब से सबसे महत्वपूर्ण अंग है। liver शरीर के हिसाब से बहुत महत्वपूर्ण अंग है, क्योंकि ये इतने सारे काम जो है ना हमारे शरीर के लिए करता है, जो किसी भी एक इंडिविजुअल ऑर्गन के लिए इट इज कमेंडेबल। ऐसे कोई दूसरा शरीर में अंग नहीं है जो एक साथ इतने सारे काम करता हो, चाहे लंग्स हो, चाहे हार्ट हो, चाहे ब्रेन हो, चाहे अदर दूसरे ऑर्गन्स हो, वो कोई भी ऐसा ऑर्गन नहीं है जो इतने सारे काम एक साथ करता हो जितना liver करता है। इसका मतलब यह है कि liver is one of those organs which is capable of everything. तो इसलिए इसको संभाल के रखना हमारी सबकी जिम्मेदारी बनती है, ताकि ये स्वस्थ रहे, और ये स्वस्थ रहे तो डाइजेस्टिव सिस्टम स्वस्थ रहे, और डाइजेस्टिव सिस्टम अगर स्वस्थ रहे तो शरीर स्वस्थ रहे। Thank you very much.